योग पुरातन काल से ही हमारे जीवन का महत्वपूर्ण हिस्सा रहा है। हमारे पौराणिक ग्रंथ ऊर्जावान तन, प्रफुल्लित मन के लिए योग की शरण में जाने का संदेश देते हैं। हमारे ऋषि मुनियों ने भी तप और ध्यान के साथ योग के महत्व को प्रतिपादित किया है। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामय के ध्येय वाक्य के साथ भारतीय संस्कृति में सबके कल्याण की कल्पना की गई है। योग सकारात्मक भावों से हमारे तन, मन, हमारी चेतना और आत्मा के बीच संतुलन बनाने का काम करता है। योग दैनिक जीवन की समस्याओं, परेशानियों का मुकाबला करने में भी सहायक है। महर्षि पतंजलि जी ने लगभग 2000 वर्ष पूर्व योग सूत्र की रचना की थी। इस ग्रंथ ने भारत की एक अमूल्य, अनूठी और अमूल सांस्कृतिक धरोहर के रूप में योग की पहचान दिलाई है। योग का विस्तार आज दुनिया के सभी देशों में, भारत पूरे विश्व में योग गुरु की भूमिका निभा रहा है। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो ये दुनिया के लिए भारतीय परंपरा का सबसे अनुपम उपहार है। वर्ष 2014 में जब संयुक्त राष्ट्र संघ ने योग के महत्व को स्वीकारते हुए 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में घोषित किया तो इसकी लोकप्रियता और अधिक बढ़ गई है। ये भारत के लिए गर्व का क्षण था कि योग के माध्यम से भारत दुनिया के सभी देशों को एक मंच पर लाने में सफल रहा। ये हमारी उल्लेखनीय उपलब्धि है कि पूरी दुनिया में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर विशेष कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है। इसके सकारात्मक परिणाम भी सामने आ रहे हैं। परंपरागत चिकित्सा पद्धतियों के साथ आज विभिन्न व्याधियों के उपचार व नियंत्रण के लिए योग के उपयोग का चलन हमारे देश के साथ-साथ अन्य देशों में भी तेज़ी से बढ़ रहा है। मैं दुनिया में देखता हूँ किस तरीके से योग के माध्यम से लोग स्वस्थ हो रहे हैं। आज पूरी दुनिया कोरोना की महामारी का सामना कर रही है। इसके उपचार हेतु अब किसी दवा या टीके का आविष्कार नहीं हुआ है। कोरोना काल में भी सफलता का सबसे बड़ा सूत्र है कि हम चुनौतियों में अवसर तलाशने का प्रयास करें। ये रोग हमें संकेत दे रहा है कि योग साधना के द्वारा स्वयं के शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य में सुधार करें तथा भविष्य में आने वाली हर प्रकार की स्वास्थ्य समस्या के लिए प्रतिरोधक क्षमता विकसित करें। पूरी दुनिया में विश्व योग दिवस उत्साह के रूप और उमंग के रूप में मनाया जा रहा है। बेहतर अवसर है कि हम इस योग को अपने जीवन का महत्वपूर्ण हिस्सा और अंग बनाने का प्रयास करें। मेरा आप सबसे आग्रह है कि आप सब अपने परिवार में, अपने मित्रों में, अपने रिश्तेदारों में सब में आह्वान करें कि हम सबको योग के माध्यम से अपने जीवन को स्वस्थ बनाना है और अपनी दैनिक दिनचर्या के अंदर भी योग अपनाने का प्रयास करना है। इस मौके पर मैं आप सबको योग दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं और आशा करता हूं कि इस कोरोना के संक्रमण के समय आपने परिवार सहित योग किया होगा और किस तरीके से आप स्वस्थ भी होंगे और किस तरीके से आपके जीवन में नई उल्लास, नई खुशियाँ, नई उमंग आई होगी। एक योग व्यक्ति को सशक्त बनाता है, स्वस्थ बनाता है। आए हम सब मिलकर योग करें और योग दिवस के रूप में पूरे विश्व में भारतीय संस्कृति का संदेश देने का प्रयास करें। आप सबको योग दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई।